हाई अब्रिवान माई नेम इस मोहम्मद ऐसन आज की मेरी वीडियो है डारेक्शन सेंस क्वेस्चन पे तो ये वीडियो स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो भी रिसेंटली पाकिस्तान नेवी या एर फोर्स का एक्जैम अटेंप करने वाले हैं तो इसमें मैं उसको सालव करूंगा उसमें तकरीब आपको तीन से चार ट्रिक्स बताऊंगा तो उन ट्रिक्स की मदद से आप कोई भी डारेक्शन सेंस का क्वेस्चन असानी से स्वाल कर सकते हैं लेट्स टार्ट हेड़ेर सबस्क्राइब तो माई चैनल और अलसो प्रेस इस बैल आइक ग्たम के अंधर बैठना है वहाँ पे आप अपने फिस बिलकुल इस्ट की तरफ आपने आपको शोओ करवाना है कि मेरा जो से और वो यह की तरफ उसके क्या होगा कि अपको कुछ प्रेंट पर्फॉलन नहीं होगी डारेक्शन से वहागो पकर कि बिलन फ्रांट पर वह वक ब्रमयान वाली डिर्मयान वाली तो आपकी नर्थ इस्ट होगी क्योंकि अदर आपको दिर्मयान में ला के खड़ा कर देगा उसमें क्या होगा कि आपको पर डिर्मयान वाली find out करनी है तो ये था directions का second ये clockwise और anti-clockwise directions है इसमें क्या होता है कि बहुत से questions में zero के point पे start करवाया है तो हो सकता है वो आपको कहें कि आप 90 degree घूमने के बाद कौन सी direction पे खड़े हैं ये इस वजह से आपको इन दोनों का concept होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अब इसमें तीन तरह के questions आपको exam के अंदर दिये जाते हैं नमबर वन डारेक्ट आपको डारेक्शन का questions दे देगा second आपको एंगल वाइज कुमाने के बाद बताएगा कि किस आप पुजिशन में खड़े हैं थर्ड पे आपका clockwise पूछ सकते हैं पॉस्चन नमबर वन में देखे हैं मैं इस फेसिंग वेस्ट यहां पे खड़ा है एक आदमी और यहां से हो कहता है यहीट ऊन 45 डिग्री इन दा क्लॉक वाइट यहां से क्लॉक वाइज उसने 45 डिग्री मूअ ग tasted 45 डिग्री । हैंने लगे旅धर आप इसले मिखेस में यहां से श्ने एक्षट आच जना 101 डिग्रीं यह 45 यहां तक पं गिया 90 डिग्री यहां तक गिया और और यहां से आगे 45 डिगरी यहां तर अब यह दे के 45 45 90 और 90 180 हो गया तो इसके यहां पर भी हमारे पात उसने 180 डिगरी इसे मूव करवाया यहां से यहां से इस पॉइंट से वापस एंटी क्लॉक वाइज उसने गूमना है यहां से वापस अब यह दे के 45 90 90 यहां तक तो ओगे 180 लेकिन उसने जाना है 270 तक हमें का है इसके हमें 180 से आगे मजीद 90 डिगरी क्रॉस करना है 45 45 को बात यह 45 तो यहां तक कूर 70 तक उसने डारेक्षिन में सफर गी है और वो कहते है विच डारेक्षिन इस फेसिंग नाओ इस पॉइंट पर पहुंच के उसका फेस किस तरफ है यह वह जानना चाहरा है तो अभी देखें आपका दोनों वेस्ट और साउथ के सेंटर में आ चुके हैं इसलिए इसका जो पैस्ट अंसर है我就跑 और साउथ है जैसका बैसेट है दी साउथ और वेस्ट अमें चुके सुस्ट्वो में आप तो आइस्ट है यहां से लेफ्ट ऑगा और उसने 4 किलोमेटर का सफर जाईगिया at least he turned to his left अब यहां से फिर उसने left हो गया और left होने के बाग कितना किया पाँच किलो मीटर का उसने फिर सफर किया now find the distance between the man and his home अब इसमें दो चीजे पूछते रहा है number one distance भी पूछ रहा है second वो कहता है कि direction कौन से distance भी बताना है और direction भी बतानी है आप यह देखें कि 5 किलो मीटर वो इस तरफ गया और वापस 5 किलो मीटर आगया तो यह दो आपने distance काउंट नहीं करने है तो उसने जो सिर्फ distance टै किया है वो तो 4 किलो मीटर उसने actual distance टै किया और इस वक्त जो पोँच यह है वो नर्थ पर स्टे कर रहा है इसका मनलब है किसका best answer है ए पॉस्ट नमबर फॉर देखें भी असन इस फेसिंग इस्ट उसका फेस इस्ट की तरफ है यह तो उसने अंडर्ड डिग्री मूव करने है यहां तक बनके 90 डिग्री और यहां पर पहुंच आप पॉइंट पॉइंट क्लॉइट डिरेक्शन एंड़ दा 145 डिग्री इन एंटी क्लॉइब यहां से वापस एंटी क्लॉइब डार्यक्शन में अब उसने मूव करना है यहां तक हैंडर्ड ओगया अंडर्ड से आगे 45 डिग्री इसने यहां से मूव करना है तो उसका जो फेस है वह पर लिन और्थ की तरफ है उसका बेस्ट अंसर है सभी ऐलेव वाकिंग 20 किलो मीटर नौर्थ आभ यहां से 20 किलो मीटर नौर्थ सब्सक्राइब यहां से राइट और इसने 30 PM का सब्सक्राइब यहां से 35 मीटर यहां से 35 मीटर क्योंकि 20 यहां तक बन्ता था हमने 15 आगे लेके चलेगे डाइब लशा constructive हीनों ते फैटे Wi-tail यहां से यहां से इसने लफ ले लिया और 15 मीटर दिस्टनसेज ने दिल रिन क्या अंड ही टॉनल एन finns 15 отв है और यहां से तो इसने हां और पुछता है कि इस की और पॉजिशन्र कम किस तरफ है और डाय्यक्शन और फिर समें heiß draußen तो नो कितने की हैं, direction भी पूछ रहा है और कितना distance तैकी है, अब यह देखे इसमें जो main point समझने वाला है, कि from his original position, अब हमने जो total distance count करना है, वो original position से count करना है, इसकी original position ये वाली है, अब जिसमें total यहां से distance तैकी है, इसने यहां तक तैकी है, यह इस position तक, simple वो यहां से यहां तक पूछता है, तो it means कि उसने एक 30 किलो मीटर का distance किया, और 15 का तैकी है, तो इसका best answer क्या हुआ, B, और इस वकद इसकी position east की तरफ है, तो अगर इसमें कुछ समझ नहीं आया, तो मुझे message करें, इंशाला मैं मजीड detail में को समझा दूँग,